तो दोस्तों, आज आपको पता चल जाएगा कि जियोपॉलिटिक्स कितनी ज़्यादा क्रूर हो सकती है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ये क्यों कहा जाता है कि कोई भी ना तो आपका परमानेंट दोस्त है, ना ही परमानेंट दुश्मन है। परमानेंट सिर्फ एक चीज़ है, आपके देश के हित। और सभी देश इसी नीति को फॉलो करते हैं, चाहे वो अमेरिका हो, रूस हो, भारत हो, चीन हो। और अगर अब भी आप मेरी बात नहीं समझे तो चलिए मैं आपको Armenia अजरबैजान का केस बता देता हूं। आप सभी लोग जानते हैं कि इस समय Armenia अजरबैजान के बीच में जो युद्ध की संभावनाएं हैं अपने चरम पर है, तनाव जबरदस्त है, दोनों देशों की सेनाएं हथियार लेकर खड़ी हैं बॉर्डर पर और गोलियां भी चल रही हैं, कई जगह फायरिंग की खबरें लगातार आ रही हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन दोनों देशों के खेमे कौन-कौन से हैं? जरा आप एक नज़र डालिए। सबसे पहले अजरबैजान की बात करें, एक मुस्लिम कंट्री है। आप जानते हैं इनका साथ कौन दे रहा है? इजराइल। जी हाँ, इजराइल अजरबैजान का साथ दे रहा है। इसके अलावा तुर्की इनके खेमे में है और उससे भी बड़ी बात, पाकिस्तान भी इनके खेमे में बैठा है। तो ये तो हो गया अजरबैजान का गुट। अब इसके विरोध में जो Armenia है उसके साथ कौन-कौन है? तो सबसे पहले एक मुस्लिम कंट्री ईरान उसके साथ है, अपनी सेना तक युद्ध में उतारने को तैयार है वो। और अगर आप अब भी हैरान नहीं हुए तो मैं आपको एक ऐसे देश का नाम बता देता हूं जिसे सुनकर आप माथा पकड़ लोगे। और ये देश पिछले कुछ ही घंटों में Armenia के खेमे में जुड़ चुका है और इस देश का नाम है अमेरिका। जी हाँ, अमेरिका और ईरान दोनों कट्टर दुश्मन, एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं और पिछले 30-40 सालों से एक दूसरे के खिलाफ अलग-अलग जगह प्रॉक्सी वॉर लड़ रहे हैं। आज स्थिति वह है कि Armenia के साथ दोनों देश आ चुके हैं और ऐसे वैसे नहीं आए हैं। अब से तीन दिन पहले ईरान ने कहा था कि अगर किसी भी प्रकार की जमीनी हकीकत बदलने की कोशिश की गई तो हम अपनी सेना भी उतारेंगे Armenia के समर्थन में। और ईरान ने तो ये कहा था, आज अमेरिका ने ये कर भी दिखाया है। जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, अब से कुछ ही घंटे पहले अमेरिकी फौज उतर चुकी है Armenia में और इस समय वो ना सिर्फ उतरी है बल्कि Armenia की सेना के साथ एक बहुत विशालकाय युद्धाभ्यास भी कर रही है। और ये युद्धाभ्यास हो रहा है तुर्की और अजरबैजान की बॉर्डर के बहुत ही ज्यादा करीब। और आपको इससे भी मजे की बात बताऊं, दरअसल अमेरिकी फौज के Armenia पहुंचने से सबसे ज्यादा दिक्कत है तुर्की और अजरबैजान को, क्योंकि इन्हें यह लग रहा था कि हम बड़ी आसानी से कोई ना कोई बहाना बनाकर Armenia पर हमला कर लेंगे। Armenia की बहुत सारी जमीन हमने 2020 में कब्जा ली थी, इस बार के हमले में भी अच्छा खासा इलाका Armenia का हम छीन लेंगे। लेकिन अब इन्हें पता है कि जब तक अमेरिकी फौज Armenia में मौजूद है, Armenia पर अटैक करना असंभव है। कम से कम आने वाले कुछ दिनों तक जब तक ये युद्धाभ्यास जारी रहेगा, युद्ध टल चुका है। लेकिन इनसे भी ज़्यादा दिक्कत है रूस को, क्योंकि आप जानकर हैरान होंगे कि जो Armenia है ना, ये रूसी खेमे का देश था। जी हाँ, यहाँ तक कि रूस ने कसम भी खाई थी और एक एग्रीमेंट भी साइन कर रखा है Armenia के साथ, जो आज भी वैलिड है। उसमें कहा था कि अगर Armenia पर कोई भी देश हमला करता है तो उस देश का हमला Armenia पर तो माना ही जाएगा, साथ ही रूस पर भी वो हमला माना जाएगा और रूस रिस्पॉन्ड करेगा, Armenia की जान बचाएगा और उस देश पर अटैक करेगा जिसने Armenia पर हमला किया हो। इस लेवल का एग्रीमेंट इन्होंने किया था। लेकिन आज स्थिति यह है कि अमेरिकी फौज इस देश के अंदर उतर चुकी है और इससे रूस को बहुत दिक्कतें हैं। रूस लगातार विरोध भी दर्ज करा रहा था Armenia के सामने कि आप अमेरिकी फौज मत बुलाइए, लेकिन Armenia पीछे नहीं हटा। हालांकि इससे पहले कि इस पूरे मामले के लिए आप अमेरिका या फिर Armenia को जिम्मेदार ठहराने लगे, जरा एक बात सुन लीजिए, उसके बाद आप जिसे चाहे उसे जिम्मेदार ठहरा सकते हैं। दरअसल बात यह है कि आज जो अमेरिकी फौज Armenia में उतरी है ना, इसका सबसे बड़ा जिम्मेदार ही रूस है, क्योंकि जब 2020 में अजरबैजान ने तुर्की और पाकिस्तान का समर्थन लेकर Armenia पर हमला किया और Armenia के हजारों सैनिक मार दिए और हजारों की संख्या में सैनिक घायल हो गए और एक बहुत बड़ा इलाका अजरबैजान ने छीन लिया Armenia का, उस समय रूस का कर्तव्य ये था कि जो उसने जुबान दी थी Armenia को कि आप पर कोई हमला करेगा तो वो हमला हम पर माना जाएगा और हम आपकी जान बचाएंगे, रूस महीनों तक नहीं आया। लोग मरते रहे Armenia के, लेकिन रूस ने कोई कदम नहीं उठाया। और जब Armenia का एक बहुत बड़ा भूभाग, एक बहुत बड़ा जमीन का टुकड़ा छीन लिया गया, उसके बाद अचानक से रूस आता है और Armenia के लोगों को, वहां की सरकार को मजबूर करता है कि आप एक पीस ट्रीटी पर साइन करो, एक शांति समझौते पर साइन करो। और शांति समझौता क्या था? जो इलाका अजरबैजान ने छीन लिया है वो अजरबैजान रखेगा, जो बचा कुचा इलाका है नागोर्नो काराबाख का, वहां पर रूसी फौज रहेगी। वहां से भी Armenia की सेना को हटा दिया। और उस समय Armenia को यह करना पड़ा क्योंकि ना तो इनका अमेरिका से कोई संबंध था, ना ही पश्चिमी देशों से इनके कुछ अच्छे संबंध थे, ना ही दुनिया के किसी और देश से। ये तो पूरी तरीके से भरोसा करते थे रूस पर, लेकिन रूस ने इन लोगों के साथ छल किया और इनके विरोधियों के पाले में जाकर बैठ गया। तो अब आप खुद बताइए कि ऐसे मामले में एक सभ्य देश क्या करेगा? वो तो अपनी जान बचाने का कोई ना कोई तरीका ढूंढेगा ही ना, क्योंकि एक बार तो थोड़ी जमीन गई है, अगली बार क्या पता पूरा का पूरा देश ही चला जाए। इसीलिए 2020 से ही इन्होंने रूस पर से अपनी निर्भरता कम करी, भारत से हथियार खरीदने शुरू किए, इसके अलावा अमेरिका से संबंध सुधारे, फ्रांस, ब्रिटेन के साथ अपने संबंध अच्छे किए। और उसी का परिणाम आज ये निकला है कि जब हजारों की संख्या में अजरबैजान के सैनिक पिछले एक हफ्ते से एक से बढ़कर एक एडवांस, घातक और खूंखार हथियार जो इन्हें तुर्की और इजराइल ने दिए हैं वो लेकर खड़े हैं और युद्ध का बिगुल कभी भी बजा सकते हैं।
ऐसे में इनके पिछले दो साल की मेहनत काम आई। इन्होंने अमेरिका को कहा कि कुछ संख्या में अपने सैनिक भेज दीजिए ताकि हमें कम से कम कुछ समय ही मिल जाए युद्ध की तैयारियों का, क्योंकि जब तक अमेरिकी फौज Armenia में रहेगी ना तो तुर्की की हिम्मत है ना ही अजरबैजान की हिम्मत है कि वो Armenia पर किसी प्रकार का अटैक कर दे। वहीं ईरान के साथ भी इन्होंने अच्छे संबंध बनाए थे और आज ईरान भी इनकी प्रोटेक्शन को तैयार है। अब आप खुद सोचिए कि अगर ये देश इतनी मेहनत नहीं करता डिप्लोमेटिकली पिछले दो तीन सालों में, तो ना तो इन्हें भारत से हथियार मिलते, ना ही अमेरिका ईरान इनका साथ देता और ये रूस पर ही निर्भर रह जाते। और फिर इनका हाल होता 2020 वाला, इनकी बहुत बड़ा जमीन का टुकड़ा फिर से कब्जा लेता अजरबैजान तुर्की की मदद से, पाकिस्तान की मदद से। लेकिन फिलहाल अच्छी बात यह है कि कुछ समय और मिल गया है Armenia की सेना को तैयारी करने का और नए ऑप्शन ढूंढने का। और बताया जा रहा है कि कुछ यूरोपियन देश भी इनकी मदद को तैयार है और अमेरिका आने वाले समय में कुछ और इनकी हथियारों से भी मदद कर सकता है। लेकिन इस पूरे मामले पर मेरी बारीक नजर है, जैसे ही इससे कोई बड़ी रिपोर्ट आती है मैं तुरंत आपको सूचित करूंगा। चैनल को इसीलिए सब्सक्राइब कर लेना। Thank you very much for watching video.